हेलो गाइज एन वेलकम टू एम्प्लॉइमेंट्स पॉइंट और आज हम आपको बताएंगे बैंक ओफ महाराष्ट्रा में जो इस्पेशलिस्ट ऑफिसर की विकेंसी आई है उन विकेंसी के बारे में तो पहली पोस्ट है वो चीफ मेंडिजर वेलेंसीट की है जिसके लिए क्वालिफिकेशन माई यह है कि आप ग्रेजुएट हो साथ में आप सिय हो और कम चे कम पांस साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्स्पेंस हो आपको पास बेलेंसीट और मेंजमेंट का रिपोर्टिंग और एकाउंट्स का किसी भी बैंक फानिशियल इस्यूशन या पर न यह हो ग्रेजुशन के साथ में कम से पांस साल का एक्सपेशन के फिल्ड में किसी बैंक या फिफाइनशियल इस्यूश के हैड ऑफस में एक विकैंसी है जो के सामाने है वह अगली जो पोस्ट हो सिविल इंजिनर की है जिसके लिए क्वालिफिकेशन है कि आपके बाद चा पबलिक या प्राइबेट लिम्टेट कमपणी में, एक वेकनसी है जो के सामान है, अगली वेकनसी चार्टेड अकाउंतन की है, जिसके लिए मैकजिम एज मागई है 35 साल, इसके लिए पाइम बेचलर डगरी होनी चाहिए सेविल इंजिरीरिए में साथ पसना को के साथ और कम सख़ों के साल का स्व होना क्यों और पांट साल का सब्सक्राइब क्म सब्सक्राइब के साथ और कम से चरहें Ce और अगर डिसक्रशन नहीं होता है तो इंट्रूब्वू जो है वो सौंगों का होगा और गृुप डिसक्रशन होता है मिनियों मार्क्ष जो है समन के लिए 50 और सबस्क्रशन के लिए 45 अगर शौर्ट लिस्टिंग की बात करते हैं एंट्रूब्वू के लिए तो आपको जो आपका एकैडमिक वेस है और साथ में एक्स्पिरिम्स है उसके वेस पे आपको स्ट लिस्ट किया जाएगा और जो उनक आप अपना फोर्म भर लेंगे तो उसके बाद उसका प्रेंट आउट निकालेंगे और आप उसको असिस्टेंट जनरल मेनेजर आयर एंड एचाइडी बैंक और महाराष्ट्रा लोकमंगल पंद्रह सो एक सिवाजी नगर पुने सब्सक्राब नहीं किया है तो कर लीजिए अगर आप चाहें तो हमें इस्टागाम ट्विटर गूगल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद